कोरोना महामारी की वजह से एक बार फिर बिहार के सारे स्कूल बंद हैं, लेकिन इस बार ज़्यादा समस्या इसलिए है क्योंकि कुछ ही दिनों में मैट्रिक की और इंटर की परीक्षाएँ शुरू होने वाली है, लेकिन जिस तरीके से स्कूल्स चल रहे थे सिलेबस पूरा नहीं हो पाया। ऐसे में बच्चों के मन में सिलेबस पूरा ना होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा डर है। बच्चे परीक्षाओं को लेकर बहुत घबरा रहे थे, लेकिन सरकार की तरफ से इसके लिए भी एक तोड़ निकाला गया है। सरकार अपनी तरफ से हर मुमकिन प्रयास कर रही है कि कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई किसी भी रूप में बाधित ना हो और इसी सिलसिले में बोर्ड के परीक्षार्थियों के लिए सरकार की तरफ से एक अच्छी कोशिश की गई है। आपको बता दें कि दूरदर्शन पर बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए Crash Course का संचालन किया जा रहा है। बता दें कि कोरोना काल में शिक्षण संस्थानों के बंद होने के आदेश के बाद सरकार की ओर से छात्रों की पढ़ाई जारी रखने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में बिहार शिक्षा परियोजना की ओर से दूरदर्शन के माध्यम से बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए Crash Course कराया जा रहा है। निर्धारित समय पर दूरदर्शन पर मैट्रिक इंटर के परीक्षार्थियों को विशेषज्ञों द्वारा जानकारियां दी जाएगी। बता दें कि मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय कार्यक्रम के तहत बच्चों को दूरदर्शन के माध्यम से पढ़ाने का निर्णय लिया गया है। दूरदर्शन पर सुबह नौ बजे से कार्यक्रम की शुरुआत होगी। सुबह नौ से दस बजे तक कक्षा छः से आठ तक के बच्चों की क्लासेस होंगी, जबकि दस से ग्यारह बजे तक नौवीं और दसवीं के बच्चों की पढ़ाई कराई जाएगी। ग्यारह से बारह बजे तक ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को पढ़ाया जाएगा। सरकारी और निजी शिक्षण संस्थानों में ऑनलाइन शिक्षण को बढ़ावा दिया जा रहा है। दूरदर्शन के अलावा स्कूली शिक्षा से जुड़े हुए कई ऐप्स जारी करते हुए छात्रों की पढ़ाई सुनिश्चित कराई जा रही है। वर्ग एक से पाँच के बच्चे जिनके पास डिजिटल डिवाइस की कोई सुविधा उपलब्ध नहीं है, उनकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चले, इसीलिए सरकार की ओर से कुछ और कदम भी उठाए गए हैं। ऐसे बच्चों को जिले में कार्यरत केआरपी और शिक्षा सेवक अपने संबंध विद्यालयों के टोले में भ्रमण करते हुए बच्चों को शिक्षण में सहयोग करेंगे। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी बच्चों के लिए ऑनलाइन शिक्षण की ज़रूरी कंटेंट उपलब्ध कराई जा रही है। शिक्षकों का कहना है कि सरकार के इस कदम से छात्रों को थोड़ी सहूलियत ज़रूर मिलेगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति में से आयोजित मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तैयारियों में जुटे परीक्षार्थी सेल्फ स्टडी के भरोसे ही हैं, क्योंकि कोरोना काल में शिक्षण व्यवस्था बेपटरी हो चुकी है। स्कूलों में छात्रों का सिलेबस तक पूरा नहीं हो पाया। सरकारी और निजी स्कूल कॉलेजों में अध्ययनरत मैट्रिक और इंटर के छात्र कोचिंग संस्थानों और ऑनलाइन पढ़ाई के जरिए ही अपना सिलेबस पूरा करने में लगे हुए हैं। कोरोना की वजह से परीक्षा की तैयारियों में जुटे छात्रों को कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ा है।
वीडियो ऑडियो माध्यम से संचालित होने वाले पाठशाला की तैयारी भी कर ली गई है। वैसे बच्चे जिनके पास डिजिटल डिवाइस उपलब्ध हैं, वे अपने घर पर रहकर e library of teachers and students के जरिए अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। इसके अलावा हेड मास्टर अपने विद्यालय के डिजिटल डिवाइस की उपलब्धता वाले बच्चों को व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध शिक्षण सामग्री उन तक पहुंचाएंगे। कोरोना की वजह से स्कूलों को तो नहीं खोला जा पा रहा है, लेकिन सरकार अपनी तरफ से हर मुमकिन प्रयास कर रही है कि कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई के साथ कोई समझौता ना हो। आप तमाम वीडियोस के लिए Live Cities के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Live Cities के साथ आप Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।